तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। फ़िलहाल दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं यूपी पुलिस में बहुत ही जल्द निकलने वाले कांस्टेबल के 25,000 पदों के भर्ती के बारे में। ठीक है दोस्तों दोस्तों जैसा कि आप डिस्प्ले पे देख पा रहे होंगे, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की ये कटिंग है। यह न्यूज़पेपर 17 नवंबर 2021 को छः बज के इक्कीस मिनट पर सुबह प्रकाशित की गई है। तो दोस्तों रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बाकी आइए बिना किसी देरी के डायरेक्टली हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों बेसिकली न्यूज़ ये है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड जल्द ही यूपी पुलिस में पच्चीस हज़ार सिपाहियों की भर्ती निकालेगा। कितना? पच्चीस हज़ार। ठीक है दोस्तों, कुछ दिनों पहले डीजीपी मुख्यालय ने इन पदों पर भर्ती का अधियाचन बोर्ड को भेजा था। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि इस माह या अगले माह में यूपी पुलिस में कांस्टेबल की बम्पर वैकेंसी निकलने वाली है। तो क्योंकि दोस्तों देखा जाए तो पाँच दिसंबर तक एसआई का और एएसआई का, ठीक है, दोनों का एग्ज़ाम अभी चल रहा है, ठीक है, वो प्रोसेस में ही है। तो जहाँ तक उम्मीद है कि पाँच दिसंबर तक तो एग्ज़ाम नहीं होगा, लेकिन पाँच दिसंबर के बाद यानी दिसंबर के फर्स्ट वीक से लेके दिसंबर के बीच में कभी भी ये वैकेंसी आ सकती है। तो जो कैंडिडेट यूपी पुलिस भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं वो अपना तैयारी कर ले, ठीक है। तो बाकी आगे का भी देख लेते हैं क्या बताया गया है। बताया जा रहा है इन पदों के लिए बारहवीं पास की योग्यता मांगी जाएगी। कितने की बात की गई है? बारहवीं पास। आयु सीमा 18 वर्ष से 22 वर्ष रखी जा सकती है, ठीक है। S C S T O B C वर्ग के उम्मीदवारों की आयु में पाँच पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, ठीक है। कितने वर्ष की? पाँच वर्ष की, S C S T O B C वर्ग के उम्मीदवारों के लिए। पिछले साल की भर्तियों पर नज़र डालें तो उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा और शारीरिक दक्षता, जैसा कि आपको पता ही होगा, रिटेन और फिजिकल दोनों एग्जाम देने होते हैं इसमें। पहले रिटेन एग्जाम आपके होंगे जो कि ऑब्जेक्टिव होंगे, ठीक है। कैसे होंगे? ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे जो आपके रिटेन एग्जाम होंगे। तत्पश्चात उसके बाद आपको शारीरिक दक्षता के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। दोस्तों ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जो भी बच्चे यूपी पुलिस भर्ती कांस्टेबल पद के लिए उत्सुक है वो अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें, क्योंकि जो वैकेंसी है वो दिसंबर फर्स्ट वीक में आनी ही आनी है, या दिसंबर में आपको ये वैकेंसी मिल जाएगी जो कि लगभग पच्चीस हज़ार पदों के लिए होगी, ठीक है। अब हम मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।